कृषि विभाग के कर्मचारियों ने किया खाद बीज की दुकानों का निरीक्षण। धौलपुर जिले में डीएपी की कमी व बढ़ती मांग को देखते हुए आज बसेड़ी में कृषि विभाग की टीम द्वारा खाद बीज की दुकानों का निरीक्षण किया, जिसमें खाद बीज विक्रेताओं के स्टॉक रजिस्टर व गोदामों में खाद की जांच की तथा विक्रेताओं को डीएपी निर्धारित दर बारह सौ रुपये प्रति कट्टे पर बेचने तथा एक किसान को दो या तीन कट्टे से अधिक नहीं देने के निर्देश दिए। साथ ही वहां भी उपस्थित किसानों को सलाह दी कि सरसों फसल में डीएपी उर्वरक के स्थान पर एसएसपी सिंगल सुपर फास्फेट का प्रयोग करें। एक कट्टा डीएपी की जगह तीन कट्टे एसएसपी के और एक कट्टा यूरिया का प्रयोग करने से फसल को पोषक तत्व भी अधिक मिलेंगे और किसान को आर्थिक लाभ भी होगा। निरीक्षण के दौरान कृषि विभाग की तरफ से सहायक कृषि अधिकारी लक्ष्मीकांत तिवारी, कृषि पर्यवेक्षक रोहित परमार, हरवेंद्र चौधरी, रोहिताश पौनिया, रवि कुमार, शुभम शर्मा आदि मौजूद रहे। इससे पहले कल कृषि उपनिदेशक विजय सिंह डागुर ने सभी दुकानों का निरीक्षण कर दुकानदारों को आवश्यक निर्देश दिए थे और डीएपी की जगह एसएसपी और यूरिया उपयोग करने की सलाह दी थी। बाड़ी में नरेश गुर्जर ने एक बड़ी घटना को घटित होने से बचाया। सुबह आठ बजे एक बच्ची जिसकी उम्र लगभग बारह वर्ष सुबह पानी पीने के लिए कुआं पर गई थी। कुएं से पानी भरते समय पैर फिसल गया और वहां बच्ची कुआं में गिर गई। इस घटना को एनसीसी कैडेट नरेश गुर्जर सुबह घूमकर आ रहा था तो आवाज सुनाई दी। भागकर कुएं पर पहुंचा। कुएं में झांक कर देखा तो उसमें बच्ची गिरी हुई दिखाई दी। देखते ही उसने बिना सोचे समझे अपनी जान की परवाह न करते हुए कुएं में छलांग लगा दी और उस बच्चे को रस्सी के सहारे कुएं से सुरक्षित बाहर निकाला। यह घटना कचेलपुरा गांव की है। बाड़ी से सतीश शर्मा की खास रिपोर्ट।
अच्छा मैं मोड़ी पानी भरवे गई कुआ पे भैया। तो पाँव रपट के कुआ में गिर गई और नरेश आयो घूम फिर के बाद इतने सब बान बज के नहीं और निकारी कुआ में ते भीतर थे। मेरी बच्ची के पाँव में लग गई।
खाद बीज की दुकानों का किया निरीक्षण। सरमथुरा उपखंड में रबी की फसल सीजन को देखते हुए सहायक कृषि अधिकारी पिंटू मीणा ने किसानों को जागरूक करते हुए बताया कि अभी सरसों बुआई का समय चल रहा है। इन दिनों किसान खाद बीज खरीद रहे हैं। अक्सर देखा जाता है कि किसान डीएपी की मांग करते हुए नजर आते हैं, जबकि सरसों में डीएपी की जरूरत नहीं है। किसानों को खाद एवं बीज की जानकारी प्रदान करने के लिए कृषि विभाग ने जिला कलेक्टर राकेश जायसवाल एवं उप निदेशक कृषि विजय सिंह डागुर के निर्देशन में जिले में अभियान छोड़े रखा है, जिसमें खाद बीज के डीलरों की सघन जांच कर रहे हैं। इस दौरान पिंटू लाल मीणा सहायक कृषि अधिकारी सरमथुरा ने खाद बीज की दुकानों का निरीक्षण किया, स्टॉक रजिस्टर एवं उपलब्ध खाद बीजों की मात्रा की जांच की। जिले में कालाबाजारी की समस्या अभी तक सामने नहीं आई है, फिर भी यदि किसानों के साथ कहीं भी कोई डीलर कालाबाजारी करता है तो आप तुरंत आपके क्षेत्र कृषि पर्यवेक्षक एवं सहायक कृषि अधिकारी या प्रशासनिक अधिकारियों को सूचित करें, जिससे कि कालाबाजारी और स्टॉक करने वाले डीलरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा सके। सरमथुरा से विष्णु सोनी की खास रिपोर्ट।
बसेड़ी उपखंड के गांव नादनपुर में नवयुवक मित्र मंडल सेवा समिति नादनपुर द्वारा नवम दुर्गा स्थापना महोत्सव कार्यक्रम किया गया, जिसमें मां दुर्गा के नौ रूपों की झांकी व कलश यात्रा पूरे गांव में फेरी लगाई गई। उसके बाद पुरानी आरएसी पोस्ट में मां दुर्गा की प्राण प्रतिष्ठा की गई। इस मौके पर सोनू परमार, रवि गौर, मोनू परमार, गुड्डू पंडित, देवी शर्मा, भागीरथ शर्मा, भोला परमार, अनिल बंसल, हरवेंद्र परमार, तारा शर्मा व समस्त ग्रामवासी मौजूद रहे। सरमथुरा में टिकट वितरण को लेकर भाजपा की लड़ाई सड़कों पर पहुंची। कार्यकर्ताओं ने लगाए आरोप तो पदाधिकारियों ने बताया आरोपों को निराधार। सरमथुरा जिले के लोगों में पंचायत राज चुनाव का जुनून आसमान पर छाया हुआ है। भाजपा व कांग्रेस दोनों दल के प्रत्याशी चयन को लेकर कार्यकर्ताओं के साथ रायशुमारी करने में लगे हैं, लेकिन सरमथुरा में टिकट वितरण को लेकर भाजपा कार्यकर्ताओं की लड़ाई सड़क पर आ गई है। पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जिला संगठन के पदाधिकारियों पर कार्यकर्ताओं को नजरअंदाज करने का आरोप लगाया है। कार्यकर्ताओं ने सरमथुरा में टिकट वितरण की जिम्मेदारी पर जिला पदाधिकारियों का विरोध जताते हुए विरोधियों को तवज्जो देने का आरोप लगाया है। भाजपा के वरिष्ठ कार्यकर्ताओं एवं पूर्व मंडल सहित अन्य कार्यकर्ताओं ने बुधवार को भाजपा की टिकट वितरण प्रणाली का विरोध करते हुए जिला पदाधिकारी नेताओं को सरमथुरा में टिकट वितरण प्रक्रिया से हटाने की मांग की है। भाजपा कार्यकर्ताओं ने जिला पदाधिकारियों व जिला प्रभारी पर आरोप लगाते हुए कहा कि सरमथुरा में कार्यकर्ताओं की उपेक्षा कर पंचायत राज के चुनाव में टिकट वितरण की जिम्मेदारी दी गई है, जिसमें पार्टी के समर्पित कार्यकर्ताओं की उपेक्षा की जा रही है। वहीं जिले के पदाधिकारियों ने बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कुछ लोग वैसे ही निराधार आरोप लगा रहे हैं। शीर्ष नेतृत्व के द्वारा पार्टी कार्यकर्ताओं को ही पहली प्राथमिकता दी जाएगी, जिससे पंचायत समिति में पहला बोर्ड भाजपा का ही बने। साथ ही सभी कार्यकर्ता पार्टी के साथ हैं और कुछ लोग साजिश के तहत पैसे ही पदाधिकारियों पर भूमिका और निराधार आरोप लगाकर बदनाम करने की साजिश रच रहे हैं। सरमथुरा से विष्णु सोनी की खास report।
The right platform for your child, AVM Convent School.
आपके बच्चों के उज्जवल भविष्य व सर्वांगीण विकास के लिए सुनहरी चाबी है, जो आपके बच्चों के लिए सफलता के द्वार खोलती है। सभी सुविधाओं से परिपूर्ण।
एवीएम कॉन्वेंट स्कूल, जहां online class, offline class, computer lab, bio lab, chemistry lab, games, बच्चों को लाने ले जाने की सुविधा, affiliated to CBSE New Delhi. जी हां, हर बात में बेहतर आपका अपना school AVM convent school, Ghantaghar road, Dholpur, Rajasthan. Admission open, nursery से कक्षा बारह तक।
प्रधानमंत्री स्वदेश दर्शन योजना में कोरोना के कारण लंबे समय से अटके तीर्थराज Machkund light and sound शो का ट्रायल शुरू हो गया है। कवि कुमार विश्वास की आवाज में साउंड तैयार किया गया है, जिसमें तीर्थराज मचकुंड की गाथा के साथ ही शेर शिकार, गुरुद्वारा और अब्दाल साहेब बाबा के इतिहास को सुनाया जाएगा। ट्रायल शो में बुधवार रात दीवारों पर लाइटिंग कर मचकुंड के मंदिरों और धौलपुर के प्रसिद्ध स्थलों को चित्रों के माध्यम से दिखाया गया। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए शुरुआत तीर्थराज मचकुंड पर पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए लाइट एंड साउंड शो का काम दिल्ली कंपनी की ओर से करवाया जा रहा है। कंपनी के टेक्निकल हेड दीपक सिंह ने बताया कि योजना काफी समय पहले तैयार की गई थी, लेकिन कोरोना की वजह से काम अटक गया था, जिसके लिए करीब चार करोड़ का बजट आवंटित किया गया है। उन्होंने बताया कि फिलहाल आधे घंटे का शो तैयार किया गया, जिसमें लाइटिंग के जरिए ऐतिहासिक दीवारों पर चित्र प्रदर्शित किए जाएंगे। कवि कुमार विश्वास की आवाज में ऐतिहासिक गाथा सुनाई जाएगी। उन्होंने बताया कि अगले बीस दिनों में लाइट एंड साउंड शो को पूरी तरह से शुरू कर दिया जाएगा। रात के समय यह थिएटर की तरह नजर आएगा। शारदीय नवरात्र के पहले दिन शहर भर में 50 से अधिक जगह पांडाल लगाकर पूजा अर्चना और धार्मिक कार्यक्रम हुए। कोरोना की पहले और दूसरी लहर के चलते दो सालों से जिले में सभी तरह के धार्मिक कार्यक्रमों पर रोक लगा दी गई थी। अभी तक प्रशासन की तरफ से कोई लिखित आदेश नहीं आने पर पांडाल लगाए गए हैं। मां की प्रतिमा के लिए चालीस से अधिक दुकान शहर में दुर्गा मां की प्रतिमा के लिए चालीस से अधिक दुकानें लगाई गई हैं। आज सुबह तक छह लाख की मूर्तियों को बेचा गया। मूर्ति विक्रेता संतोष कुमार ने बताया कि कोरोना में मूर्ति का कारोबार पूरी तरह से ठप हो गया था। इस साल अभी तक तकरीबन छह लाख रुपए की पाँच सौ से अधिक छोटी और बड़ी मूर्तियों को बेचा जा चुका है। शहर में पीओपी की जगह मिट्टी की मूर्ति रहने के लिए लोगों में होड़ मची रही। गुरुवार सुबह तक मिट्टी की सभी मूर्ति बेचे जाने के बाद मूर्ति विक्रेताओं ने पीओपी की मूर्तियों को बेचना शुरू कर दिया। मूर्ति विक्रेता राजकुमार ने बताया कि इस साल ग्राहकी की उम्मीद नहीं थी, जिस वजह से मिट्टी का माल कम बनाया गया था। उम्मीद से अधिक बिक्री होने की वजह से मिट्टी की प्रतिमा अच्छे दामों पर बेची गई है, जबकि पीओपी की प्रतिमा कम दामों पर बेची जा रही है। मारेहना वाली के पट रहेंगे बंद, इस साल भी रावण दहन नहीं होगा। एक और जहां घर घर में माता की प्रतिमा स्थापित की जा रही, वहीं दूसरी ओर कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के चलते धौलपुर की प्रसिद्ध माता रहना वाले मंदिर के पट श्रद्धालुओं के दर्शनों के लिए बंद रहेंगे। नवरात्रि के दौरान श्रद्धालु घर के साथ मोहल्लों में बनाए गए पंडाल में माता की प्रतिमा स्थापित कर पूजा अर्चना कर सकेंगे।
कलाम कोचिंग क्लासेस, जहां हम तैयारी करवाते हैं आर्मी, पुलिस, पटवार, REET, navy, teacher grade first second, NDA, ग्राम सेवक, एयरफोर्स, बैंक और एसएससी की। और यहाँ हमारे द्वारा अनाथ और विकलांग छात्रों को निशुल्क शिक्षा दी जाती है। प्रवेश के लिए संपर्क करें।
तीन चरणों में 20 अक्टूबर से होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर आवेदन शुरू हो गए हैं। धौलपुर जिले की छह पंचायत समिति और जिला प्रमुख के लिए होने वाले चुनाव के लिए नामांकन का बुधवार को तीसरा दिन था। जिला परिषद और पंचायत समिति के लिए भरे जा रहे नामांकन में जिले में तीन दिनों में कुल पाँच नामांकन दाखिल हुए हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी राकेश कुमार जायसवाल ने बताया कि जिले में चार अक्टूबर को अधिसूचना जारी होने के साथ नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। उन्होंने बताया कि जिला परिषद एवं पंचायत समिति सदस्य की प्रक्रिया के तीसरे दिन जिला परिषद सदस्य के लिए वार्ड नंबर 19 के लिए उषा देवी ने दो दो नामांकन पत्र दाखिल किए, जिसमें एक भाजपा व एक निर्दलीय नामांकन पत्र शामिल है। पंचायत समिति राजाखेड़ा से वार्ड नंबर आठ में नंदराम ने एक कांग्रेस, सैपौर से वार्ड आठ से दुष्यंत कुमार ने एक कांग्रेस, बसेड़ी से वार्ड नंबर उन्नीस से पूजा बीजेपी से एवं एक निर्दलीय से एक वार्ड नंबर उन्नीस से संजू देवी एक कांग्रेस से आवेदन पत्र दाखिल किए हैं। तीसरे दिन धौलपुर, बाड़ी और सरमथुरा में पंचायत समिति सदस्य के लिए कोई भी नामांकन दाखिल नहीं हुआ। कलेक्टर ने बताया कि तीन चरणों में होने वाले मतदान के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। शांतिपूर्ण और भयमुक्त मतदान के लिए केसर सिंह शेखावत के निर्देश पर विशेष अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें पुलिस के जवान गांव-गांव जाकर भयमुक्त मतदान का संदेश दे रहे हैं। सरमथुरा कस्बे में घर घर हुई घट स्थापना। कस्बे में आज शारदीय नवरात्रों की शुरुआत के साथ घर घर घट की स्थापना की गई है, जिसमें पंडित पुरोहितों ने मंत्रोच्चारण के बाद माता रानी की स्थापना करवाई और करीब एक दर्जन से भी अधिक जगहों पर माता रानी के पंडाल सजाए गए हैं, जिसमें जीनापाड़ा, विजय लक्ष्मी सेवा सदन, फोंदा का चौक, सेठ गली, महाकालेश्वर रोड, उपला बाजार, अग्रवाल कॉलोनी, जाटो बस्ती, हरिजन बस्ती, धोबी पाड़ा, नाई पाड़ा, सरमथुरा गार्डन सहित अन्य जगहों एवं आसपास के गांवों में माता रानी के पंडाल लगाए गए। वहीं इसकी शुरुआत सुबह कैला देवी मंदिर में हुए, जहां से भक्तों के द्वारा मूर्तियों की शोभा यात्रा निकालकर भजनों की धुन पर नाचते हुए नजर आए, जिससे कस्बे सहित क्षेत्र का माहौल भक्तिमय नजर आया। सरमथुरा से विष्णु सोनी की खास रिपोर्ट। अग्रवाल समाज समिति मनिया द्वारा अग्रसेन जयंती बड़े धूमधाम से मनाई गई। अग्रवाल समाज द्वारा सुबह पाँच बजे प्रभात फेरी निकाली गई। उसके बाद समाज के लोगों द्वारा अग्रध्वजारोहण किया गया। उसके बाद शाम पाँच तीन बजे से महाराज अग्रसेन एवं लक्ष्मी मैया जी की पूजा अर्चना एवं आरती की गई। अध्यक्ष नरेश बंसल ने महाराज अग्रसेन के बारे में बताते हुए कहा कि महाराज अग्रसेन अग्रवाल जाति के पितामह थे एवं उनका जन्म आज से लगभग पाँच हजार वर्ष पूर्व प्रताप नगर के राजा वल्लभ नगर के यहाँ सूर्यवंशी क्षत्रिय कुल में हुआ था। महामंत्री संतोष सिंघल ने बताया कि अग्रसेन जयंती में समाज के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया एवं समाज के लोगों के लिए प्रतिभोज की भी व्यवस्था की गई।
राजकीय महाविद्यालय बसेड़ी में एनएसएस इकाई द्वारा प्राचार्य सतीश कुमार की अध्यक्षता में स्वाधीनता आंदोलन की विरासत और हमारे संविधान विषय पर वार्ता आयोजित की गई। एनएसएस प्रभारी प्रदीप कुमार शर्मा ने स्वाधीनता आंदोलन एवं उसके मूल्य और हमारे संविधान के बारे में विस्तार से चर्चा करते हुए स्वाधीनता आंदोलन की विरासत से उत्पन्न मूल्य एवं संविधान के बारे में बताया गया। इस अवसर पर पवन कुमार प्रजापति, जय हरजा एवं समस्त एनएसएस विद्यार्थी उपस्थित रहे। बाड़ी नगर पालिका के सफाई निरीक्षक सीताराम शर्मा करवा रहे हैं कीटनाशक दवाओं का छिड़काव। बाड़ी अधिशासी अधिकारी विजय प्रताप राठौर के निर्देशानुसार नगर पालिका बाड़ी क्षेत्र में कीटनाशक दवाओं पाउडर का छिड़काव किया जा रहा है। सफाई निरीक्षक सीताराम शर्मा ने बताया कि शहर के सभी वार्डों में डेंगू, मच्छर, मलेरिया से बचाव के लिए लगातार कीटनाशक दवाओं का छिड़काव किया जा रहा है। पालिका के तपेश विधोड़ी ने बताया कि नवरात्रि व अग्रसेन जयंती को देखते हुए सभी गलियों में, नालियों में कीटनाशक दवाओं का छिड़काव किया जा रहा है, जिससे कि शहर में फैल रही बीमारियों पर काबू पाया जा सके। बाड़ी से सतीश शर्मा की खास रिपोर्ट।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।